इन्वेस्टमेंट में जितने भी लोगों ने इन्वेस्टमेंट कर रखा था उनको इसने करोड़पति नहीं तो लखपति तो बना ही दिया होगा। अदरवाइज अगर आपका भी नाम हो इसी आ, इस लिस्ट में तो आप भी इसके अंदर या फिर इस वीडियो के अंदर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बता सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ एस एन, जिसका पूरा नाम है सोनम। दोस्तों इस कॉइन के अगर करते हैं तो 24 आवर्स के अंदर इसने कितना रिटर्न दिया है वो आप अंदाज भी नहीं लगा सकते हैं। लगभग मान के चलिए Binance के ऊपर ये लिस्ट कॉइन आज से 24 घंटे पहले इसकी जो प्राइस थी 0.2 डॉलर की थी। आप यहाँ पे कॉइन मार्केट के तो ये लिस्टेड नहीं है, कॉइन गेको के ऊपर आप जाके चेक कर सकते हैं इस जगह पॉइंट टू डॉलर के आसपास। और उसके बाद Binance के ऊपर उसने ट्रेड की है तेरह डॉलर के ऊपर इसने ट्रेड किए। और कॉइन गेको के हिसाब से अगर बात करते हैं तो ग्यारह डॉलर के आसपास इसने आज की डेट में ट्रेड की है। यानी कि आप अंदाज़ लगा सकते हैं जिसका सौ डॉलर का कितना गुना हो गया, यानी कि अट्ठारह रुपये का कॉइन अगर आठ सौ रुपये हो जाए तो आपको कैसा लगने वाला है। तो इसी वीडियो में यही बात करेंगे भाई इसकी सप्लाई कितनी है, इसने कितने साल में कितना रिटर्न दिया है और आने वाले दिनों में कितना अच्छा खासा ये पंप हो सकता है। चलो दोस्तों, तो बात करते हैं सबसे पहले यहाँ पे, अगर यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं तो मार्केट की, तो मार्केट के अंदर ये लगभग बिटगेट और Binance के एक्सचेंज के ऊपर ये लिस्टेड है, अदरवाइज कोई भी एक्सचेंज के ऊपर लिस्टेड नहीं है। इसके अलावा भी अगर बात करते हैं दोस्तों तो ट्वेंटी फोर्स के अंदर या फिर अगर बात करते हैं ओवरव्यू की, तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं लगभग लगभग ऑल टाइम लो इसका जो है तेरह मार्च 2020, यानी कि आज से अढ़ाई साल पहले इसकी जो प्राइस थी zero point double zero three eight के आसपास, और उससे ट्रेड करते करते उस प्राइस में ट्रेड करते करते आज की डेट में इसकी जो प्राइस थी लगभग ग्यारह डॉलर के हिसाब से सात घंटे पहले गई है। यानी कि जिस बंदे ने अगर हज़ार डॉलर डाले थे, यानी कि एक हिसाब से देखो तो एक लाख रुपए, तो उसका डायरेक्ट पचास लाख रुपए यहाँ पे बन गए। यहाँ पे इसके अलावा भी आप चेक कर सकते हैं, इनकी न्यूज़ आपको मिल जाएगी इनके ट्विटर अकाउंट के ऊपर। इसके अलावा आप इनकी कॉइन की जो टोटल सप्लाई है, इथेरियम बेस, इथेरियम बेस एक टोकन है और इसकी जो टोटल सप्लाई चार करोड़ चौवालीस लाख, जिसमें समथिंग इनके होल्डर्स हैं बारह सौ तैंतीस होल्डर होल्डिंग यहाँ पे बने हुए हैं। अगर इसमें टोटल जो सप्लाई में से लगभग Binance एट एड्रेस के ऊपर टोटल छियालीस परसेंट टोकन है, अगर Binance थर्टी सिक्स एड्रेस के ऊपर ट्वेंटी फोर परसेंट टोकन है और इसके अलावा एस एन एम डेवलपर के पास पंद्रह परसेंट टोकन, Binance चौदह के पास यहाँ पे साढ़े तीन परसेंट टोकन यहाँ पे इनके पास हैं। इसके अलावा भी आप चेक कर सकते हैं बहुत सारे टोकन जो इनके पास ही बने हुए हैं। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं जिनकी हिस्ट्री अच्छे खासे टोकन थे, अगर उनको पता है तो आप चेक कर सकते हैं आपके वैलेट में, या फिर अगर आपने लिया है तो आप वो भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कितना गुना इनका प्रॉफिट हो चुका है, वो आप अंदाज भी नहीं लगा सकते हैं। तो दोस्तों आने वाले कुछ दिनों में अगर ये डंप होता है वापस उसी प्राइस के आसपास आता है, यानी कि आधे डॉलर के आसपास, तो हम इसको होल्डिंग भी कर सकते हैं, मार्केट के अंदर में रिस्क भी ले सकते हैं। तो दोस्तों thank you so much. कैसे रहा आपका ये वीडियो, यानी कि अदरवाइज आपने अगर इसको परचेज किया तो सो दोस्तों आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बता सकते हैं। Thank you so much दोस्तों, धन्यवाद।
फंड को कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर इन चीज़ों की वजह से ये जो सिस्टम है और ज़्यादा।